जैभीम नमबद्धाय, विश्व के सभी मेरे साथियों को राजरत नमबेटकर की ओर से, जैभीम नमबद्धाय, आज मैं आप सभी लोगों को डॉक्टर बाबासाब अमबेटकरजी के परिवार का एक सदस्य होने के नाते एक अपील करना चाहता हूँ, ये अपील करने से प ये धाग 25 डिसेंबर 1927 को, जब बाबासाब इसको पूरा करने के लिए गये, तब वहां पर अंग्रेज पूलिस अधिकारी ने बाबासाब अमबेटकरजी से एक मुलाकात مांगी और बाबा साहब अंबेटकरजी से मिलने के बाद इस अंग्रेज अधिकारी ने कहा कि बाबा साहब आपके इस आंदुलन की खिलाफ और महाड के चवधार तालाब को लेकर वहाँ के ब्रामन ये नियाले में गये है, कोट में गये है और आप लोग उस अतालाब पर ना जाये, इसलिए वहाँ पर स्टे ओर्डर लेकर आये है हम आपके खिलाफ नहीं है, आपके हक और अधिकार के खिलाफ नहीं है लेकिन आज अगर आप उस अतालाब पर जाते हो, उस कानून का भंग होता है तो मजबूरन मुझे आपको और आपके सभी सातियों को अरेस्ट करनी होगी बाबा साहब के साथ, बाबा साहब के साती खड़े थे बाबा साहब के सातियों ने कहा, बले हमको अरेस्ट कर लिया जाये, लेकिन हम तालाब पर जरूर जाएंगे लेकिन बाबा साब ने वैसे नहीं किया बाबा साब अंबेड करजी ने देखा कि यहां की ब्रहामिनी वेवस्ता बाबा साब अंबेड करजी का आंदोलन जिस ब्रहामिनी वेवस्ता के खिलाफ है उस ब्रहामिनी वेवस्ता के खिलाफ का ये आंदोलन अब वो न्याय विवस्ता के साथ करवाना चाहती थी इसलिए बाबा साब अंबेड करजी ने उस आंदोलन को स्तगीत किया बाबा साब महार के चवदार तालाप पर नहीं गए लेकिन बाबा साब अंबेड करजी का जो आंदोलन धवव स्तगीत नहीं हुआ महार के चवदार तालाप पर जाने का निर्णय बाबा साहब ने वहाँ पर रोका लेकिन उसी दिन बाबा साहब ने मनुसमुर्ती को जलाया ये मैं इसलिए आप को कह रहा हूं कि आज फिर उसी तरह का प्रसंग भारत में महारास्टर में हम लोगों के उपर आ गया है दिक्कत ये है कि ये निर्णय लेने के लिए बाबा साहब हमारे साथ नहीं है लेकिन बाबा साहब की एक बात मुझे हमेशा यादा दिये कि जो अपने इधियास भूल जाते है वो कभी इधियास बना नहीं पाते, ये हमारा इधियास है बाबा साहब अंबेड करजी ने योग्य निर्णय योग्य समय पर लिया है और इसलिए मैं ये बाबा सभ अमबेटकरजी के परिवार का एक हिस्सा होने के नाते मैं आप सभी लोगों से यही गुजारिश करनी के लिए आया हूँ 14 एपरिल 2020 को बाबा सभ अमबेटकरजी की जहनती आ रही है जैनती मनाने के लिए हम लोगों को किसी के नियोते की जुरुत नहीं पड़ती पूरे देश विदेशों में बाबा साब अमबेटकरजी की जैनती मनाई जाती है लेकिन इस साल 14 एप्रेल का जो दिन है ये लोगडाउन में उस लोगडाउन की पिरेड का हिस्सा है इस दिन सेक्शन 144 पूरे देश भर में लागू है भारत भर में लागू हम लोग बाबा साब अमबेटकरजी के अनुयाई है बाबा साब अमबेटकरजी ने उस समय निर्णाई लिया ता कि नहीं हम नियाए विवस्ता के साथ अपना जगडा नहीं करना चाते इस देश की ब्रामनी विवस्ता के साथ इस देश में हो रहे हैं असमानता के साथ भेदवाव के साथ हमारा जगडा है और इसलिए मैं आप लोगों को बाबा साब अमबेटकरजी के परिवार का एक सदस्य होने के नाते आप सभी लोगों को ये गुजारिश करने के लिए कि 14 एप्रिल को यहने 13 एप्रिल के रात के 12 बजे से बाबा साब अमबेटकरजी की जैनती का महुत सभ पूरी भारत में शुरू होता है लेकिन इस 13 एप्रिल को मैं आप से बिंती करूंगा कि आप लोग रास्तों के उपर ना आए, सडकों पर ना आए, फटा के ना गुलाल ना उड़ाए, धोल ताशे ना बजाए, क्योंकि इस देश की न्याय वेवस्ता इसने सेक्शन 144 लगाया हुआ है, अगर आप लोग रास्तों के उपर आते हो, तो आप लोगों को एरेस्ट करने के लिए इस देश की सरकारे, इस महाराश्रा की सरकारे, ये कोशिश में लगे हुए है, कि कब आप लोग परतिक्रिया देते हो, कब आप लोग सरकों पर आते हो, और यही वो वेवस्ता होगी, इनका मीडिया, इनके पुलिस, इनकी न्याय वेवस्ता, ये आप लोगों को इस देश में देश द्रोही करार देंगे, करोना फैलाने के लिए जि इस देश का शिडूलकास्ट होगा, इस तरह की न्यूस चलाए जाएंगे, इसलिए मैं आप लोगों से यही बिंती करने आया हूँ, कि 14 एप्रिल बाबा सब अंबेड करजी की जहनती, ये हम लोग अपने अपने घरों में बैठ कर मनाएं, बाबा सब अंबेड करजी की कि यूनी के उपर, उनकी बातों को पड़े, उनका इतियास जाने, लेकिन सडकों पर आने के लिए, आप लोग इस साल टालिए, और जैसे ही ये लोगडाउन का पिरेड खतम होता है, हमारे लिए बाबा साब अंबेड करची की जहनती सिर्फ 14 तारिक तक सिमिक नहीं होती, मह इस समय पूरा विश्व इस करोना के यूद से लड़ रहा है, ऐसे हालातों में हम लोगों को नियाई व्यवस्ता का साथ हमारे जगडा नहीं करना है, इस महारास्टर का जो सरकार है, ये भी RSS की ही सरकार है, आप लोगों को लगता होगा कि भड़न विस चला गया है, तो ठाकरे आ गया है, तो थोड़ा लिनियंट होगा, हम लोगों के उपर कारवाई नहीं करेगा, सबसे जादा जाती वादी तो यही पार्टी है, ये BJP की दूसरी A टीम, B टीम कुछ बोलते हो, ये वही है, ये वही लोग है, ये लोग आप लोगों को आपकी गलती के लिए पकड़ना चाहेंगे, आप लोग रास्तों के उपर आओ, आप लोग सेक्शन 144 का भंग करो, हम लोगों ने 2018 में हमारे 35,000 बच्चों को महारास्टर में, जुटी एफायर्स में फस्ते हुए देखा है, उनकी लड़ाई आज तक किसी नहीं लड़ी, आज भी हमारे बच्च जो आयस एस्पिरेंट्स है, UPSC, MPSC की पढ़ाई कर रहे थे, बैंकिंग की पढ़ाई कर रहे थे, आज वो बच्चे कोट के, दरवाजे के चक्कर लगाते रहते हैं, और इसलिए मैं आप सभी लोगों से ये बिंती करना चाहता हूँ, उस समय तो जो पुलिस थी, वो गो महारास्ट्र के पुलिस को, नियाई वेवस्ता को नहीं देना है, जो हम लोगों के उपर कानूनी कारवाई कर सकें, इसलिए अपने अपने घरों में बैठ कर, बाबा साब अंबेटकर जी की जहिंती मनाएं, बाबा साब अंबेटकर जी की जीवनी के उपर पढ़ें, और पूरे वर्ल्ड के लोगों को मैं ये कहना चाता हूं कि पूरा सिर्फ महारास्ट्र या पूरा भारत नहीं, पूरा वर्ल्ड इस करोना वाईरस से लड़ रहा है, और क्यूंकि मैं भी मेरे जून तक के सारे शेडूल तय थे, चौदा तारिक को मैं लंडन में था, उसके ब बाबा साब की जहनती, ये बहुत ही सादे और सरल तरीके से मनाए, ज़्यादा लोग इखटा ना हो, और मैं आपको और इक बताना चाहता हूं, ये साल जो है 2020, 1920 में बाबा साब अंबेट करजी ने सबसी पहली बार उनका मीडिया खड़ा किया था, उनका पेपर खड़ा क उस बात को सो साल पूरे हो चुके है, तो इस साल मैं आप लोगों को कहना चाहता हूं, सो साल इस घटना को पूरे हुए कि बाबा साब अंबेट करजी का मीडिया सो साल पहले हुआ करता था, क्या बाबा साब अंबेट करजी का मीडिया सो साल के बात नहीं हो सकता, इस साल क जैन्ती जो फटा के हाप लाते थे, जो गुलाल लाते थे, जो डीजे लगाते थे, जो डोलताशे मंगाते थे, वो सारा पैसा अपने मेडिया को खड़ा करने में लगाओ, आंदोलण नहीं रुकना चाहिए, एक जैन्ती हम लोग घर में बैठ के मनाएंगे, लेकिन उसी साल देश-विदेश का एक मेडिया, एक चैनल, न्यूस चैनल हमारा खड़ा होना चाहिए, जिस तरह से आज तक जी न्यूस, ये मोदी की गुनगान गाने वाले चैनल चल रहे हैं, उसी के बगल में बाबा साहब का चैनल इन लोगों को दट कर, प्रोफेशनली तरीके से, एक काम इस जैनती में पूरा करने की ताकत अपने आप में रखो, और इस तरह से बाबा साहब अंबेटकरजी को अभिवादन करो, सो साल पहले अगर बाबा साहब का मीडिया हो सकता है, तो सो साल के बाद बाबा साहब का मीडिया क्यों नहीं हो सकता, हम अपने सालरी का यही मैं अपिल आप लोगों से करना चाहता हूँ, महाराश्ट्र, देश और विदेश के लोगों को यही कहना चाहता हूँ कि पावा सहब की जैनती 14 एप्रिल को आ रही है, लोकडाउन का पीरेड है, करोना से हम लोग जूज रहे हैं, इस इन हलातों में हम लोगों को साधे और सरल तरीके से यह जैनती मनाएं, खास करके मैं महाराश्ट्र के लोगों को कहना चाहता हूँ, कि किसी भी तरह से प्रतिक्रिया न देते हुए, केवल साधे तरीके से अपने घरों में ही बैट कर यह जैनती मनाएं, महाराश्ट्र के पुलिस को जो जाती वाहत करने वाल प्रतिक्रिया देने के लिए रास्तों के उपर ना आए और हम लोगों को जो ये थपा लगाना चाहते हैं वो थपा अपने आप पर ना लगाओ यही अपिल में करता हूं यही पर रुखता हूं जै भीम जै भारत जै बुद्ध